नमस्कार। एसएससी जीडी में पिचासी हजार बम्पर भर्ती आ चुकी है। दसवीं पास कोई भी विद्यार्थी इस भर्ती में फॉर्म अप्लाई कर सकता है। फरवरी या मार्च में एग्जाम संभावित है। यदि आपको इस भर्ती के बारे में ज्यादा जानकारी चाहिए तो sankalp coaching GANGANAGAR 26 अक्टूबर को प्रातः 10 बजे मोती पैलेस में एक महा सेमिनार आयोजित करने जा रहा है। आप सभी इस सेमिनार का हिस्सा बनिए। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि सेंटर की भर्तियों के लिए संकल्प ने संकल्प गुरुकुल, जिसमें गुरुकुल पद्धति के माध्यम से विद्यार्थियों को पढ़ाया जाएगा, तो एक संकल्प गुरुकुल संस्थान की शुरुआत की है। क्या है इसकी खास बात, इसके बारे में भी सेमिनार में आपको जानकारी दी जाएगी। तो 26 अक्टूबर को आप सभी प्रातः 10 बजे मोती पैलेस में जरूर पहुंचे। जय हिंद, जय भारत। आज का जो क्वेश्चन है, आरएएस से लेकर के कितने बड़े से लेकर कितने छोटे एग्जाम को देना, यहां से आपको क्वेश्चन मिलेगा। और विद्यार्थी क्या करता है, इस क्वेश्चन को छोड़कर आता है। बहुत आसान क्वेश्चन है, मुश्किल नहीं है। क्वेश्चन देखिए, कोपेन के वर्गीकरण के अनुसार बांसवाड़ा जिले की जलवायु है। कोपेन के अनुसार बांसवाड़ा की जलवायु बतानी है आपको। पहले तो नाम देखो, एक काम करते हैं, याद करते हैं अपनी, एक कोपेन और एक ट्रीवार्था, दोनों को एक साथ लेकर के चलता हूं। कोशिश करना याद करने की, पहले ही ये सोच मत करना कि याद नहीं होगा, फिर तो नहीं होगा, कोई दुनिया की ताकत आपको याद नहीं करा सकती। बस ये कह दो कि यार इतना आसान था, हमने कभी पढ़ा ही नहीं, ये तो याद ही हो गया, तो भी याद हो जाएगा। कोपेन ट्रीवार्था को एक साथ याद करेंगे। कोपेन ने वर्गीकरण किया तो नाम दिया ए डब्ल्यू, इसने कहा भी अपने भी दे देते हैं ए डब्ल्यू। फिर इसने वर्गीकरण किया तो इसने कहा नहीं बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू। ट्रीवार्था ट्रिक से चला, थोड़ा शॉर्टकट चला, उसने कहा कि कोई दिक्कत नहीं है बी डब्ल्यू एच, उसने कहा कि पूरा नाम नहीं देंगे। फिर फर्क क्या रहता अगर पूरा दे देता, A W A W, B W H W B W H, B S H W. फिर इसने कहा नहीं बी एस।
अब इधर भी ए, इधर भी A W A W B W H W B W H B S H W B S H C W G और इसने कहा C A W C W G C A W, यानी ट्रीवार्था ने कहा गाय हमारी माता है, काऊ गाय हमारी माता है। बस याद रखना है। अब वापिस दोहरा रहा हूं, ट्रीवार्था कोपेन दोनों को, Koppen Trewartha A W A W T W H W B W H B S H W B S H C W G C A W. Koppen ने किसको आधार माना? वनस्पति को। ट्रीवार्था ने वैसे तो वर्षा को, लेकिन मुख्य रूप से वर्षा, फिर तापांतरण, वाष्पोत्सर्जन, तापमान सभी को मान लिया। अब हम बात करें कि कोपेन के अब हमें नाम याद हो गया, तो कोपेन ने जो ए शब्द दिया वो दक्षिण के लिए दिया। ए का मतलब उष्ण, और उष्ण कर्क रेखा के आसपास का जो भाग था ना, तो ए किसके लिए? दक्षिण के लिए शब्द यूज किया ए। बी के साथ बड़ा डब्लू यानी बड़ा बैकवर्ड, एक अंदाजा दे रहा हूं मैं आपको, बड़ा backward B W H W. C for cricket, cricket खेलेंगे मैदान में। सी फॉर क्रिकेट, चाहे तो क्रिकेट खिला दो ट्रीवार्था से या कोपेन से, लेकिन खेलना मैदान में ही, और मैदान है पूर्व में, तो सी डब्ल्यू जी। क्रिकेट कहां खेलनी है? मैदान में। और बच गया वो फिर दे दो बी एस एच डब्ल्यू को। अब देखो बी के साथ बड़ा डब्ल्यू वारम गरम पश्चिमी राजस्थान, ए दक्षिण में दे देना, क्रिकेट खिला देना पूर्व में, तो नाम तो रख दिए ना। अब बताओ पूरा प्रश्न क्या था? कोपेन के अनुसार बांसवाड़ा, तो बांसवाड़ा तो दक्षिण में है और दक्षिण में तो कर्क रेखा के पास वाला है, तो वहां तो ए डब्ल्यू आएगा। तो आंसर क्या आया? A W. A W जब भी आए तो याद रहे कि दक्षिणी राजस्थान में आएगा, ए डब्ल्यू दक्षिणी राजस्थान में आएगा। बी के साथ डब्ल्यू है तो पश्चिमी राजस्थान आ जाएगा, पश्चिमी राजस्थान में आएगा। क्रिकेट पूर्व में खेलनी है, पूर्वी मैदान में आएगा। अब देखो ये ही सेम हिंट ट्रीवार्था में लागू होगा, थोड़ा सा दिमाग चला लेना, ट्रीवार्था में भी ऐसा ही लागू होगा। अब आपको कल को पूछने कोपेन ने आधार किसको माना था? वनस्पति। अब प्रश्न पूछने वाला कहेगा कि ये बताओ भरतपुर के लिए कोपेन ने क्या शब्द दिया, तो नक्शा दिमाग में है कि भरतपुर तो पूर्व में है, ठीक है, फिर पूर्व में तो क्रिकेट खेलो।
बांसवाड़ा दक्षिण में है, डूंगरपुर दक्षिण में है, झालावाड़ दक्षिण में है, यही आएगा। जैसलमेर तो एक अंदाजा काम कर रहा है कि जैसलमेर तो उधर है ही, बी के साथ डब्ल्यू आ जाएगा, एक अंदाजा। थोरनवेट बहुत आसान है, थोरनवेट देखो, थोरनवेट के नाम याद करते हैं। उधर तो ट्रिवार्था ने खत्म किया था सी ए डब्ल्यू, और ये शुरू करेगा वहां से C A W D A W, C A W D A W D B W E A D. फिर भी ना याद रहे तो थोरनवेट कहता है काऊ डेडी एडी डेडी एडी, याद हो गया, काऊ डेडी एडी C A W D A W D, उसके बाद ई ए डी। ई ईस्ट में नहीं आएगा, ई ईस्ट में नहीं आएगा, ई वेस्ट में आएगा। इसको याद ऐसे ही रखना, ई ईस्ट में नहीं, ई वेस्ट में आएगा। लो काम ही पूरा हो गया। हमने याद किया ऐसे, नक्शे में रखना है ऐसे, ऐसे C A W D A W D B W. तो डी ए डब्ल्यू में सबसे ज्यादा क्षेत्र कवर हो रहा है, इसलिए सर्वाधिक क्षेत्र डी ए डब्ल्यू का है। मैं कहता हूं कुछ भी नहीं है कोपेन ट्रिवार्था थानवेट, अगर समझ में आ जाए तो। नाम देखो, पहले कोपेन फिर ट्रिवार्था, A W A W B W H W B W H B S H W B S H C W G C A W, काम पूरा। अब की कोपेन के अनुसार एक आएगा दक्षिण में, बी के साथ डब्ल्यू पश्चिम में, सी फॉर क्रिकेट पूर्व में खिला दो, बच गया तो बी एस एच हो जाएगा। यही सेम ट्रिवार्था में होगा। थारनवेट में ई ए डी ई ईस्ट में नहीं वेस्ट में आएगा, काम पूरा हो गया। ई ईस्ट में नहीं वेस्ट में आएगा। सबसे ज्यादा क्षेत्र आपको दिख रहा है। उत्तरी राजस्थान के लिए, बीकानेर संभाग के लिए डी बी डब्ल्यू आ जाएगा। और सी ए डब्ल्यू कहाँ आएगा, तो सी ए डब्ल्यू तो दक्षिण में ही आएगा। मैं कहता हूं थोड़ा सा अंदाजा लगाओ, क्वेश्चन बहुत आसान सा है। ट्रिवार्था ने किसको आधार माना था, तो थारनवेट ने किसको आधार माना, तापमान को। तापमान, वनस्पति, तापमान, वनस्पति, वर्षा को आधार माना। लेकिन कोपेन जो था ना, उसने केवल मुख्य रूप से वनस्पति को आधार माना था। और एक बार ले लीजिए स्क्रीनशॉट इसका, और एक इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। और जैसे मैंने आपको बताया है, आप कोशिश करना वैसे ही याद करने की, और मैं ये कहता हूं आपको सौ परसेंट याद हो गया होगा। तो अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो अच्छे अच्छे कमेंट कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, स्टेटस पर जरूर लगा लेना। छोटा सा वीडियो है लेकिन एक अच्छा क्वेश्चन है, और वो क्वेश्चन है जो हर कोई सही नहीं करता, लेकिन जो वीडियो देख रहा है वो गलत कभी नहीं करेगा इस क्वेश्चन। तो हमेशा संस्था के साथ जुड़े रहें। जो चैनल पर पहली बार आए वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जय हिंद, जय भारत।